हालो दोस्तों आज हम बात करने जा रही हैं एक जूते के बारे में जी हाँ ये जूते आज कल चर्चा का विशे बने हुई है लोग सर्च कर रहे हैं कि आफिर इन जूतों की कीमत क्या है इन जूतों की खासियत क्या है और आफिर क्यूं ये जूते जो है वो सोशल मीडिया प राहूल गांदी अपना प्रचार करने गए थे अब जूतों का राहूल गांदी से क्या तालुक ये भी आपको बताएंगे क्योंकि राहूल गांदी जब तामिल नाडू अपने प्रचार करने जाते हैं वहाँ पर लोग जो है सडकों पर खड़े होकर उनका अभीनंदन करते हैं उनको देखने के लिए आते हैं फिर राहुल गांदी रुखते हैं एक चाई की दुकान पर बस यहीं से शुरू होती है उन जूतों की कहानी क्योंकि उन जूतों का इस चाई की दुकान के साथ एक connection है क्या connection है आपको बताते हैं हम जैसे ही राहूल गांदी चाई की दुकान पर चाई पिने के लिए रुपते हैं वहाँ पर राहुल गांदी की मुलाकात होती है एक 12 साल की लड़के के साथ लड़के का नाम है फ्लेक्स तो जैसे ही बाचरित होती है वो लड़का बताता है कि वो दोडाक है दोडता है और 100 मीटर की दोड को जीत भी चुका है तो राहुल गांदी बड़े ही खुश होकर उ पोड़ सकते हो और वो बच्चा जो बड़ी मासूमियत के साथ जवाब देता है बिलकुल मैं आप से भी जादा तेज दोड़ सकता हूं बस विर क्या था राहुल गांदी उनकी बास से खुश हो जाते हैं मैं पूछते हैं कि तुम दोडाक हो लेकिन तुमने जूते क्यों न वहाँ पर जो भी लोग उपस थे उनको लगा कि ये भी किसे लीडर के इलेक्शन के दुरान कियेगे वादों की तरह ही होगा जो किया है लेकिन पूरा नहीं होगा लेकिन कमाल की बात ये है कि राहुल गांदी उस बच्चे फ्लेक्स को जूतों की एक जोड़ी भी जुआ आते हैं तामिलाडू के यूथ कॉंग्रेस ने अपने ट्वीटर हैंडल पर ये ट्वीट किया फोटोग्राफ भी डाली और उसके बाद सोशल मीडिया पर इन जूतों की चर्चा छिड़ गई क्योंकि लोग ये जानने के लिए उच सकते के आखिर इन जूतों की कीमत क्या है बस विर क्या था जैसे ही लोगों ने सर्च करनी शुरू की तो ये पता चला है कि ये किसी कमपनी के जूते हैं और तकरीबन पांच हजार के आसपास इन जूतों की कीमत है तो ये जूते चाहे पांच हजार के हो चाहे पांच सो के हो चाहे पचास हजार के बात ये नहीं इसाथ किहा है क्या detrimental 꽃 रैगल सकती है रहुल गांधी ने माशूम बच्चे के साथ किये वादे को निभाया क्योंकिोंकि उस मासूम बच्चे का ये जो सपना या उस पर जो विश्वास किया था राहुल गांधी पर उसने अगर ये पूरा ना होता शायद बच्चे के सपना तूट जाता और शायद बच्चा किसी पर विश्वास ही ना कर पाता तो अच्छा लगा कि उस बच्चे के विश्वास को तोड़ा नहीं गया तो किसी और अपडेट के साथ हम फिर से आएंगे तब तक के लिए बाबाई